दोस्तों देख सकते हैं मेरे हाथ में है एसबीआई का चेक जिसको मैंने फिल कर रखा है, क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाया था कि एसबीआई का check kaise bhare. उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आखिर हम चेक में कितने साइन करते हैं। तो आज की इस वीडियो में प्रूफ के साथ पूरा डिटेल बताने वाला हूं कि आखिर चेक में कितने साइन करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, चलिए जान लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये है चेक जिसको मैंने फिल कर रखा है। मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए। आपका चेक कभी भी बाउंस नहीं होगा, कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा। तो आप मेरे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये चेक तो मैंने यहाँ पे फिल कर रखा है और ये चेक का मकसद क्या है सबसे पहले जानिए, क्योंकि साइन तभी डिपेंड करता है आपके मकसद पे कि आप किस पर्पज़ के लिए यहाँ पे चेक दे रहे हैं, उसी हिसाब से आपका Signature भी बदल जाता है, मतलब नंबर ऑफ Signature. तो जैसे मान लीजिए ये मेरा नाम है रजनीश कुमार और मैं ये राज शर्मा को एक लाख रुपए मुझे देना था, तो मैं उसे ये चेक दे रहा हूँ। यानी आप समझ गए क्या बात है, ये चेक यानी ये राज शर्मा के नाम से मैंने काटा है, तो राज शर्मा इसको क्या करेगा, अपने अकाउंट में जमा करेगा और उसे क्लेम करेगा, यानी अपने अकाउंट में पैसे ले लेगा। तो ये क्या हुआ, ये पहला सिचुएशन हुआ कि मैं किसी और को दे रहा हूं। तो इस सिचुएशन में आपको सिर्फ एक Signature करना है जो कि यहाँ पे है आपके नाम के ऊपर, और आप Signature वही वाला करें जो आप अकाउंट के साथ करते हैं, क्योंकि ये वाला Signature आपका मैच किया जाएगा तभी एक लाख रुपए उसके राज शर्मा के अकाउंट में दिए जाएंगे उसको। तो ये बात आप ध्यान रखिए कि आपने, आप जो अकाउंट में करते हैं Signature, जो बैंक में आपका Signature है वही वाला Signature करें। और अगर आप किसी दूसरे को चेक देते हैं तो सिर्फ एक Signature लगता है जो कि यहाँ पे है। अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर का केस। दूसरे नंबर का केस, जैसे मान लीजिए अगर आप सेल्फ चेक से, जैसे मान लीजिए यहाँ पे राज शर्मा ना लिखा होता, मैं यहाँ पे सेल्फ लिख देता और मैं अपने अकाउंट से एक लाख रुपए चेक के माध्यम से निकालता, तब कितने साइन लगते? तब एक साइन तो यहाँ पे लगता ही लगता और एक साइन मैं चेक के पीछे करता। जब मैं पैसे निकालने बैंक में जाऊंगा तो बैंक मैनेजर जो कैशियर होता है उसके सामने करूंगा साइन और वो उस साइन को वेरीफाई करेगा। यानी जब आप खुद सेल्फ चेक के थ्रू पैसे निकालेंगे तब दो साइन होगा, एक यहाँ पे आप करके ले जाइए और दूसरा पीछे में उनके सामने करिए और वो उस साइन को वेरीफाई करेंगे तभी आपको पैसे देंगे। यानी आपको दोनों केस अच्छे से समझ में आ गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.